तो लो भैया, आप कह रहे थे ना इंडियन नेशनल मूवमेंट सर जल्दी से ख़त्म कर दीजिए, तो आखिरी पड़ाव पर हम आ चुके हैं। पूरा कोर्स बहुत सिंपल तरीके से मैंने आपको एक्सप्लेन किया है, ज़रूर पढ़िएगा। ये लेक्चर नंबर 60 है, Indian Independent Act 1947, भारत का स्वाधीनता अधिनियम 1947। अब मैं आपको बता दूं भैया, इससे पहले माउंटबेटन प्लान आ चुका है, माउंटबेटन प्लान आ चुका है जिसमें बोल दिया गया है कि देश आज़ाद कर दिया जाएगा, लेकिन इसका बंटवारा होना तय कर दिया गया। जिन्ना तो मानने को तैयार नहीं थे, इसलिए ये हो गया कि भैया बंटवारा कर दिया जाएगा। ये सब बातें माउंटबेटन प्लान में थी, आपने पढ़ा हुआ है। और माउंटबेटन जो प्लान 1947 में आया था, इसको सबने स्वीकार कर लिया था, मतलब भारत की जितनी भी पॉलिटिकल पार्टी थी सबने इसको स्वीकार कर लिया था। अब माउंटबेटन जो प्लान था, ये तो बस माउंटबेटन की योजना थी ना, इस योजना को ब्रिटेन का ठप्पा लगना जरूरी था। ठप्पा इन द सेंस इसको कानून के रूप में परिवर्तित करना जरूरी था। कानून बन जाएगा तभी तो ये सब बातें लागू होंगी। तो माउंटबेटन योजना के तहत जो बातें थी, सब बातों को एक विधेयक बनाया गया, बिल बनाया गया और हाउस ऑफ कॉमन में पेश कर दिया गया। 15 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ये बिल पास हो गया। क्लीमेंट एटली के द्वारा इस बिल को पेश किया गया था। फिर 16 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में हाउस ऑफ लॉर्ड्स में ये पेश किया गया, वहाँ भी पास हो गया। जैसे हमारे यहाँ संसद है, संसद दो सदन है ना, लोकसभा राज्यसभा। लोकसभा निम्न सदन है, राज्यसभा उच्च सदन है। वैसे ही ब्रिटेन में जो निम्न सदन है उसे हाउस ऑफ कॉमन्स कहते हैं, हाउस ऑफ कॉमन्स कहते हैं, और जो उच्च सदन है उसे हाउस ऑफ लॉर्ड्स कहते हैं। तो हाउस ऑफ लॉर्ड्स में ये 16 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को पास हो गया। दो दिन के बाद सम्राट ने इस पर अधिक साइन कर दिए और ये कानून बन गया। हमारे यहाँ भी तो ऐसे ही होता है, राष्ट्रपति साइन कर देते हैं तो कानून बन जाता है। तो यहाँ पे जो सम्राट ने साइन कर दिया तो कानून बन गया भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस या भारत स्वाधीनता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस। देश हमारा 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हो गया। इतनी बातें तो आप जानते हैं। अब इस अधिनियम की जो पास हुआ था कुछ विशेषताएं क्या थी वो समझ लेते हैं, बहुत आसान सी बातें हैं। इसमें कहा गया कि दो नए डोमिनियन बना दिए जाएंगे भैया, एक इंडिया और एक पाकिस्तान। नोट करने वाली बात है यहाँ पर, यहाँ पर डोमिनियन बनाने की बात की गई थी, यहाँ पूरी तरीके से स्वतंत्र होने की बात नहीं कही गई थी कि दो स्वतंत्र राष्ट्र बना दिए जाएंगे। इस अधिनियम में डोमिनियन बना दिया जाएगा ये कहा गया था। तो आपको मालूम होना चाहिए कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस जब हम आज़ाद हुए थे, उसके बाद 26 जनवरी 1950 तक हम एक अधिराज्य थे, एक डोमिनियन थे।
डोमिनियन थे। मतलब अंग्रेजों का जो कानून था 1935, उसी के अनुसार हमारा देश चल रहा था, अंग्रेजों की ही कानून के तहत हमारा देश चल रहा था। लेकिन 26 जनवरी 1950 को जब हमारा संविधान लागू हो गया ना, तो उसके बाद हमने अपने आप को पूरी तरीके से स्वतंत्र घोषित कर दिया। ये नोट करने वाली बात है। अब दोनों अधिराज्यों को के लिए एक एक गवर्नर जनरल होगा। ये वो डोमिनियन ही तय करेगा, मतलब भारत या पाकिस्तान ही तय करेगा कौन बनेगा इनका गवर्नर जनरल। तो भारत ने तो माउंटबेटन को गवर्नर जनरल बना दिया, जो माउंटबेटन वायसराय बनकर आए थे, इन्हीं को हमने स्वतंत्र भारत का गवर्नर जनरल बना दिया। लेकिन पाकिस्तान ने मोहम्मद अली जिन्ना को बनाया। इसके अलावा दोनों देशों के लिए अब अलग-अलग संविधान सभा का गठन हुआ होगा। इससे पहले 1946 में संविधान सभा का गठन हो चुका है। 9 अगस्त 1946 में पहली बैठक हुई थी, 11 अगस्त 1946 में दूसरी बैठक हुई थी। इतना पता आपको। अब संविधान सभा में से जितने भी सदस्य कम हुए, वो संविधान सभा जो बची वो हमारी थी और पाकिस्तान के लिए एक नई संविधान सभा का गठन हो गया। अब संविधान सभा का काम था हमारे लिए संविधान का निर्माण करना, लेकिन जब तक संविधान नहीं बन जाती, जब तक संसद का निर्माण नहीं हो जाता, तब तक संसद के रूप में यही संविधान सभा ही काम करती रहेगी। ये याद रखेंगे आप। भारत राज्य सचिव का जो पद है वो समाप्त कर दिया गया। ब्रिटेन के जो कैबिनेट मिनिस्टर हुआ करते थे, एक पद था उनको भारत राज्य सचिव का दिया हुआ था, तो जो ब्रिटिश पार्लियामेंट थी उन्हीं के द्वारा हमारे ऊपर शासन करती थी, तो इस पोस्ट को समाप्त कर दिया गया। और जो हमारे देश, हमारा जो देश है, ये जो सम्राट के अधीन हमारा देश था ना, ताज के अधीन था ना, तो उस समय जो सम्राट हुआ करते थे या साम्राज्ञी जो हुआ करती थी, मेल है तो सम्राट है, फीमेल है तो साम्राज्ञी, जो सम्राट या साम्राज्ञी होते थे वो एक और मुकुट पहनते थे, मतलब एक और एक तरीके से पदवी लेते थे, भारत का सम्राट की पदवी लेते थे वो। अब भारत के सम्राट या साम्राज्ञी की पदवी उनसे समाप्त कर दी गई, लेकिन ऑफिशियली उन्होंने 22 जून 1948 को ये पदवी जो है अपने से हटाई। और ये कौन थे उस समय? महाराजा किंग जॉर्ज सिक्स। और भारत और पाकिस्तान में जो सीमा का निर्धारण होगा, जो आज सीमा का निर्धारण किया गया है, उस सीमा का निर्धारण करने के लिए दो आयोग का गठन किया गया, पंजाब सीमा आयोग और बंगाल सीमा आयोग। क्योंकि जो पंजाब को दो भागों में बांटना था, बंगाल को दो भागों में बांटना था, आपको पता ही है। पंजाब सीमा आयोग में चार सदस्य होंगे और बंगाल सीमा आयोग में चार सदस्य होंगे। इन दोनों के अध्यक्ष सर रेडक्लिफ को बना दिया गया था। और जो चार चार सदस्य होंगे इनमें दो मुस्लिम लीग के होंगे, दो कांग्रेस के, और यहाँ बंगाल में भी दो मुस्लिम के, दो कांग्रेस के होंगे।
तो इसी कारण से बंगाल, सॉरी, इसी कारण से तो पाकिस्तान और भारत के बीच में जो सीमा का निर्धारण है, जो सीमा रेखा है, उसको रेडक्लिफ रेखा कहा जाता है। सेना को भी विभाजित कर दिया गया। जो सेना हमारी थी, बहुत बड़ी सेना थी, अब पाकिस्तान अलग हो गया तो उनकी सेना अलग कर दी गई, हमारी सेना अलग कर दी गई। ये सबसे मुश्किल चार्ज टास्क था, ये मुश्किल चैलेंजिंग टास्क था, क्योंकि ब्रिटेन वालों ने क्या किया था, हाँ ऐसा नहीं किया था कि मुसलमानों से एक अलग सेना बनाई थी, हिंदुओं से अलग सेना बनाई थी, नहीं, एक ही सेना, एक ही रेजिमेंट जो थी उन उसमें सिख, ईसाई, मुस्लिम, हिंदू सब थे, सब मिक्स थे, तो इसलिए अलग अलग करना बहुत ही डिफ़िकल्ट टास्क हो गया था। अब देसी रियासतों को तीन विकल्प दिए गए थे, भैया चाहे आप इंडिया में शामिल हो जाइए, आपकी मर्जी है, चाहे पाकिस्तान में, चाहे फ्री हो जाइए। इसके जो क्लास नोट्स है बच्चों, श्री एजुकेशन एप्लीकेशन पर अवेलेबल है, बहुत बेहतरीन class notes Shri education application पर अवेलेबल है, या seven triple eight double seven four two four five number पर आप कांटेक्ट करके व्हाट्सएप पे इसके क्लास नोट्स ले सकते हैं। या कंप्लीट जीएस के क्लास नोट्स आप लेना चाहते हैं ना, तो श्री एजुकेशन ऐप ले लीजिए, बहुत बेहतरीन क्लास नोट्स है। तो मैंने आपको बताया देसी रियासतों को तीन विकल्प दिए गए थे। भारत के अंदर जो लगभग पाँच सौ तिरसठ देसी रियासतें थी, उसमें से 560 ने भारत में शामिल हो गए, लेकिन तीन देसी रियासतें वो शामिल नहीं हुई। उनका नाम भी आप जानते हैं, मैंने पिछली क्लास में बताया भी है। पहली जो थी आपकी, वो आपकी हो गई जम्मू कश्मीर, दूसरी जूनागढ़ और तीसरी हैदराबाद। हैदराबाद में निज़ाम हुआ करते थे। अब निज़ाम हुआ करते थे और यहाँ की जनता ज़्यादातर हिंदू थी और बहुत अमीर रियासत हुआ करती थी। इनके पास अपनी सेना थी, इन्होंने हमारे भारत पे अटैक कर दिया। तो हमने पुलिस एक्शन के द्वारा पोलो मिशन चलाया और हैदराबाद को अपने अधिकार में ले लिया। जूनागढ़ में भी एक मुस्लिम शासक थे, जनता हिंदू थी, जनता मेजोरिटी में हिंदू थी। इस मुस्लिम शासक ने इन्होंने ये सोचा कि मैं पाकिस्तान में शामिल हो जाना जाता हूँ, लेकिन जनता ने बगावत कर दिया। हमने जनमत संग्रह करवाया तो जनता ने इंडिया के फेवर में वोट डाले तो भारत में मिला लिया गया। जम्मू कश्मीर में जो राजा थे, राजा हरि सिंह, हरि सिंह ये ना पाकिस्तान में शामिल होना चाह रहे थे ना हिंदुस्तान में। जैसे हैदराबाद पर हमने कब्जा किया, वैसे ही पाकिस्तान ने सोचा हम जम्मू कश्मीर पर अटैक करके कब्जा कर लेते हैं। लेकिन हुआ क्या, दिखाई दे रहा आपको ना, ठीक है। लेकिन हुआ क्या, जब पाकिस्तान ने अटैक किया तो राजा हरि सिंह हमारे जो प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, उनकी शरण में आए, उनसे हेल्प मांगी तो हमारे जवाहरलाल नेहरू ने अपनी सेना भेज दी। लेकिन जितना एरिया पाकिस्तान ने अटैक करके जीत लिया था, वो आज भी उनके पास है, जो पोक कहलाता है, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर कहलाता है, और बाकी क्षेत्र हमारे पास है। तो भैया ये था आपका Indian national movement, complete course आपको पढ़ा दिया। 60 वीडियो मैंने पढ़ाए, बहुत छोटे छोटे वीडियो हैं, डिटेल पार्ट में है, मज़ा आ जाएगा पढ़ने का। तो पूरा कोर्स देख लीजिएगा, बहुत आनंद आएगा। क्लास नोट्स ले लेंगे तो आपकी बल्ले बल्ले हो जाएगी। तो चलिए बच्चों, हम चलते हैं अगले एपिसोड में, आपसे मिलेंगे किसी और कोर्स के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।